नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत और Nepal के मध्य विवादित कालापानी क्षेत्र की। जब 2019 में भारत सरकार ने अनुच्छेद 370 को ख़त्म करके लद्दाख और जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाकर अपना नया नक्शा जारी किया तो इस नए नक्शे पर Nepal ने अपना विरोध जताया। Nepal का विरोध कालापानी क्षेत्र को लेकर है। भारत के अनुसार कालापानी क्षेत्र उत्तराखंड के पिथौरागढ़ ज़िले का भाग है, जबकि Nepal का कहना है कि कालापानी क्षेत्र Nepal के ड्रैकुला ज़िले का भाग है। इस क्षेत्र का नाम कालापानी इसलिए है क्योंकि इस क्षेत्र से काली नदी की सहायक नदी कालापानी नदी होकर गुजरती है। अगर इस विवाद की जड़ों को देखा जाए तो इसकी जड़ें सुगौली संधि में छुपी हुई हैं। यह संधि ईस्ट इंडिया कंपनी और Nepal के राजा के बीच हुई थी। यह 1815 में हस्ताक्षरित हुई और इसका अनुमोदन 1816 को हुआ था। इस संधि के अनुसार Nepal काली और राप्ती, राप्ती और गंडक, मेची और तीस्ता नदियों के बीच के संपूर्ण तराई क्षेत्र को ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप देगा एवं इस संधि के तहत यह प्रावधान किया गया कि काली नदी के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी और Nepal के बीच सीमा का निर्धारण किया जाएगा। लेकिन इसमें जटिल समस्या यह थी कि नदी की कौन सी शाखा से यह तय होगा। और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के समय कालापानी क्षेत्र में Nepal के सैनिक थे। भारत ने यह प्रस्ताव रखा कि इसकी सुरक्षा भारत को करनी चाहिए, क्योंकि यह एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है जिसमें चीन का हस्तक्षेप हो सकता है। इसको ध्यान में रखते हुए भारत ने यह मांग की कि इसकी सुरक्षा भारतीय सैनिकों को करनी चाहिए। उसके बाद से यहाँ भारतीय सेना का बेस है। यह क्षेत्र सामरिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि चीन यहाँ पर कभी भी हमला कर सकता है। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह के हमारे अन्य वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।